साथ्यों, कोरोना वैश्वीक महामारी से निपट निकलिए भारत के अब तक के प्रयासों ने दुनिया के सामने एक अलग ही उधान प्रस्तूत किया है। भारत दुनिया के उन देशों में हैं जिसने कोरोना वाइरस की गंभीरता को समझा और समय रहते हैं इसके खिलाप एक व्यापक जंग शुरू की शुरूबात की है। भारत ने एक के बाद एक अनेक निर्ने किये। उन फैसलों को जमिन पर उतारने के लिए भरसक प्रयास किया। सभी सरकारों को साथ लेकर के आगे बढ़ने के में कोई कमी नर है इसकी चिंता की। और जैसे आप जानते हैं एक ऐसी बिमारी थी जिसका रूप रंग कुछ पता नहीं था। यह कैसे आती हैं कहां जाती हैं किस के पास पहुंचती हैं कुछ पता नहीं था। तब जो भी आवशक निर्ने करने के ज़रूत पड़ी एक्सपर्स की मदद से करते रहें। एरपोर्ड के पर विदेश्यों से लोगों के आने वालों के थर्मल स्क्रिनिंग हो। विदेश्ट में फसे भारतियों को स्वदेश लाने की बात हो। दुनिया के कई देशों से भारत में आने वाले हवाई यात तायात को बंद करने का बड़ा कठीन निर्ने हो। बोट मेडिकल इंफास्ट्टर को इस महामरी से निपटने के लिए तयार करने के लिए प्रयांस हो हर स्तर पर भारत एक के बाद एक प्रोयक्टिव हो करके फैस्टले करता गया राज सरकारों के सहयोग से इन फैस्टलों को गती भी मिली है भारत ने जितनी तेजी से काम किया है जितनी समगरता से काम किया है होलिस्टिक एप्रोच के साथ काम किया है आज उसकी प्रसंसा सिर्फ भारत में नहीं वर्ल हेल्थ और्गनाजेशन डबलू एचो ने भी किये हैं तमाम देश एज जूट होकर कोरोनों का मुकामला करे इसके लिए शार्ग देशों की विशेश बैटक हो या जी ट्वेंटी देशों का विशेश सम्मेलन भारत ने इन सारे आयोजनों में बहुत महत्वपुण भूमी का निभाई है इस दौरान दुनिया के अनेग देशों के राष्टा जक्षों से भारत लगाता और संपर्ग में हैं मेरी भी बात्चित होती रहती है सभी ने भारत के प्रयासों की सरहाना की है और हम जानते हैं भारत एक विकासिन देश है हमें पूरी तरह पता है कि हम गरीबी के खिलाब लड़ाई लड़ने में व्यस्त है हमारी पूरी शक्ति की प्रात्पिक्ता वो ही है लेकिन ऐसे समय जब ये संकट आ गया तो एक जुड़ता के साथ राष्ट्रिय अंतराष्ट्रिय मंच पर हम निरंतर प्यास करते हुए आगे बढ़ रहे हैं